हमारे समय में तो ये पहली JPSC की परीक्षा हुई है, पाँच सालों तक तो परीक्षा ही नहीं हुई। बेतुकी बातें भारतीय जनता पार्टी के लोग करते हैं, बोलने से पहले अपने गिरेबान में झांकना चाहिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The HD News और मैं हूं आपके साथ गौरी रानी। देश में बढ़ती महंगाई के विरोध में congress की बड़ी रैली जयपुर में की गई। झारखंड के कई नेता उस रैली में मौजूद थे। हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए झारखंड प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर जी हैं। सर, जयपुर से आप लौटे हैं, रैली में शामिल हुए, क्या लग रहा है कि इस जो महंगाई के विरोध में आप लोगों ने रैली निकाली है, ये कितना सफल होने वाला है? क्या महंगाई पर कोई असर होगा?
देखिए, बिल्कुल असर होगा और इसी असर के लिए इतनी बड़ी महारैली की गई थी। और जिस तरह से लोगों का रुझान रहा और जिस तरह से आम लोग उस रैली में जुटे, तो हम समझते हैं अगर ज़रा सी भी लोकतांत्रिक सरकार है तो निश्चित रूप से जनभावनाओं का आदर करते हुए, विपक्ष की बातों का ध्यान रखते हुए महंगाई पर ज़रूर कहीं ना कहीं अंकुश लगाई जाएगी। लेकिन देश की अर्थव्यवस्था ऐसी बुरी हालत में चल रही है कि हमें नहीं लगता कि अब प्रधानमंत्री जी या वित्त मंत्री जी चाह करके भी इसको कंट्रोल कर पाएंगे, क्योंकि जिस दौर से देश गुजर रहा है, हमें अब मुश्किल लगता है कि ये चाह करके भी, ये अगर जनता के की बातों का आदर भी करते हैं, विपक्ष की बातों का आदर भी करते हैं और एक बार निर्णय ले लेते हैं कि थूक के चाट लेंगे, तो भी वो संभव नहीं है।
तो क्या जिस तरीके से अगर बात करेंगे झारखंड के, तो झारखंड प्रदेश के कई congress के नेता जो हैं वो उस रैली में मौजूद थे, तो क्या लग रहा है एक नई फुर्ती जो है वो congress के नेताओं को मिली है राहुल गांधी के भाषण के बाद?
देखिए, निश्चित रूप से जब हम लोग कोई महारैली करते हैं तो जो लोग वहाँ जाते हैं, उपस्थित होते हैं, उनमें एक नई ऊर्जा का संचार होता है। और अपने जब नेता को देखते हैं, अपने नेता के तेवर को देखते हैं और सारी बातों को समझते हैं, तो निश्चित रूप से एक उनमें नई ऊर्जा का संचार होता है। और तमाम जो हमारे चारों मंत्री गए थे, साथ ही साथ कई विधायक गए थे, कई जिलों के अध्यक्ष और तमाम जो वरिष्ठ नेता congress के हैं, सभी लोग पहुंचे थे और आम कार्यकर्ता ज़्यादा संख्या में पहुंचे थे। तो हमें लगता है प्रखंडों तक ऊर्जा का संचार होगा।
पेट्रोल और डीजल की बात करूँ तो पेट्रोल और डीजल की बढ़ती महंगाई को लेकर लगातार congress जो है वो अपने अपने प्रदेश में हस्ताक्षर अभियान पेट्रोल पंप पर चला रहा था। अब जब केंद्र सरकार कम कर दी है तो क्या नहीं लग रहा है कि झारखंड सरकार को भी इस पर विचार करना चाहिए? क्योंकि एक तरफ आप लोग महंगाई की रैली में शामिल होते हैं और दूसरी तरफ झारखंड में वैट भी कम नहीं किया जा रहा है।
देखिए, हम लोग जहां आप अगर इस तरह की बात करते हैं तो आप ये देखेंगे कि हमने पंजाब में भी कम किया, हमने राजस्थान में भी कम किया, हमने छत्तीसगढ़ में कम किया, हजारों करोड़ का घाटा सह करके कम किया।
यहाँ हमें यहाँ भी जब ज़रूरत लगेगी, लगेगा कि बिहार से हमारे यहाँ पेट्रोल डीजल महंगा है, निश्चित रूप से कम करेंगे। अभी आसपास के प्रदेशों से हमारे यहाँ कम है जो मूल्य है, तो हमें लगता है कि जब वैसा लगेगा कि बिहार में सौ रुपया और हमारे यहाँ एक सौ तीन रुपया है, तब तो हम सोचेंगे। अगर बिहार में निन्यानवे और मेरे यहाँ संतानवे है तो फिर तो भारतीय जनता पार्टी के लोगों को सोचना चाहिए कि वहाँ उनकी सरकार और कम क्यों नहीं करते हैं। और केंद्र सरकार तीस प्रतिशत ले रही है, हम बाईस प्रतिशत ले रहे हैं। केंद्र केंद्र सरकार तीस से बीस पे लेते आए, हम भी दो परसेंट घटा के बीस पे लेते आएंगे। हमें बहुत सारी योजनाओं को गति भी देनी है। राजस्व का मामला है, हमारे जीएसटी का पैसा नहीं आ रहा है, हमारे रॉयल्टी का पैसा केंद्र सरकार नहीं दे रही है। ऐसे में कोई ऐसा डिसीजन ले तो राज्य के लोगों के ज़िंदगी और जीवन से खिलवाड़ करने वाला काम होगा। जो योजनाएं चल रही हैं वो रुक जाएंगी। बहुत सारी चीज़ें देखनी है। बेतुकी बातें भारतीय जनता पार्टी के लोग करते हैं। भारतीय जनता पार्टी के लोगों को पूरे राज्य की स्थिति को समझना होगा कि पाँच साल डबल इंजन की जो सरकार थी वो किस प्रकार यहाँ के धन को लुटाने का काम किया है। अब उस पर हम लोग अंकुश लगा रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें देखनी है। बहुत जल्द हमारे वित्त मंत्री जी उस पर विचार भी कर रहे हैं और हम समझते हैं जिस दिन ज़रूरत ऐसी पड़ेगी, हमें लगेगा कि नहीं अब राहत देने की ज़रूरत है, निश्चित रूप से दी जाएगी।
सर आखिरी सवाल लूँगी, बात करूँगी अगर झारखंड की तो झारखंड में गठबंधन की सरकार चल रही है, राजद congress जेएमएम। JPSC का मुद्दे पे बात करते हैं तो JPSC विवादों में ही रहा है। इस वक्त आपको भी खबर मिल रही होगी कि जो JPSC अभ्यर्थी हैं वो लगातार धरने पर बैठे हुए हैं मोरहाबादी मैदान में, और कल पंद्रह यानी कि पंद्रह दिसंबर को मुख्यमंत्री आवास भी जाएंगे, न्याय मार्च निकालेंगे। तो क्योंकि आप लोग गठबंधन में शामिल हैं तो नहीं लगता है कि इनकी भी बातों को सुनने की ज़रूरत है, क्योंकि एक तरफ से JPSC ने भी इस चीज़ को एक्सेप्ट किया है।
ज़रूर जांच होगी। महामहिम खुद अपने इस मामले को देख रहे हैं। संविधान के हिसाब से वो राज्य के संरक्षक हैं, तो वो खुद देख रहे हैं। उन्होंने खुद क्वेरी की है, उन्होंने खुद बुला करके JPSC के अध्यक्ष से मुलाकात की है। तो इसमें राज्य सरकार बनाती है JPSC के अध्यक्ष को, वो एक स्वतंत्र इकाई है, वो अपने तरीके से काम करती है। जो गलत किए हैं लोग, वो लोग जेल में हैं। वो सब भारतीय जनता पार्टी की शुरुआत की हुई संस्कृति का नतीजा है, क्योंकि हम अध्यक्ष बदल देते हैं, लेकिन हम तमाम जो नीचे की कड़ी है उसको शायद अभी ठीक नहीं कर पाए हैं।
तो वो वो BJP के टाइम की बात कर रहे हैं, तो अभी आप लोग की सरकार है तो अब
नहीं नहीं, अभी तक अभी तक देखिए, राधा गोविंद नागेश एक बहुत JPSC के मेंबर होते थे, अभी उन्होंने समर्पण किया है कोर्ट के आगे। तो आप 20 साल पहले से जो घोटाला करते आ रहे हैं लोग, उन लोगों को उस पर भी ध्यान देना चाहिए कि ये शुरुआत, परंपरा की शुरुआत किसने की है। बोलने से पहले अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। हमारे समय में तो ये पहली JPSC की परीक्षा हुई है, पाँच सालों तक तो परीक्षा ही नहीं हुई। अब उसके नीचे की कड़ियों को ठीक करने की जरूरत है। निश्चित रूप से मुख्यमंत्री जी इस बात को लेकर संजीदा है, हमने भी ध्यान आकृष्ट कराया है और बहुत जल्द सारी बातें सामने आएगी। अगर JPSC ने आ, कोई रिजल्ट गड़बड़ जारी की तो, तो JPSC ने सही भी जारी करने का काम किया।
हम्म।
JPSC ने जो अभी सैंतालीस छात्रों का या जो कुछ छात्रों का निकाला है, तो निकाला तो JPSC ने ही।
फेल किया। हम्म हम्म। हम्म। वो तो वो तो उन पर प्रेशर बनाया गया ना सर, प्रेशर लगातार स्टूडेंट का प्रेशर है।
नहीं नहीं ये ये नहीं नहीं जब भी कोई ध्यान आकृष्ट कराता है तो जेपीएसपी JPSC उस पर कार्रवाई कर रही है। इसको प्रेशर नहीं कहा जाना चाहिए, इसको ये कहा जाना चाहिए कि आप जब ध्यान आकृष्ट किसी विषय पे कराते हैं तो वो उस विषय पर सुनवाई कर रहे हैं। जनरली लोग डिनाई करते हैं, वो तो सुनवाई कर रहे हैं। अगर किसी ने प्रेशर ही बनाया, आप आपके शब्दों में प्रेशर कह ले, वैसे तो कोई मांग रखी जाती है और उस पर अगर कोई सुनवाई होती है तो ये बड़ी बात है, इसका तो स्वागत करना चाहिए लोगों को कि हमने एक बात, जिन लोगों ने बात रखी होगी, अगर उसके बाद ये हुआ तो उन लोगों ने स्वागत किया क्या कि JPSC के कदम को सही बताया क्या, उसके बाद और उसकी आलोचना कर रहे हैं। तो सारी बातों को समझना पड़ेगा। और महामहिम खुद अपनी बात समझ रहे हैं तो हमें लगता है कि जब सर्वे सर्वा हैं महामहिम, वही सारी बातों को समझने में लगे हैं तो ठीक ही समझ रहे होंगे।
बिल्कुल। तो हमारे साथ बात कर रहे थे congress प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, जिन्होंने तमाम मुद्दे पे अपनी बात कही। मैं गौरी रानी, The HD News के लिए रांची से।